कि जब किशी से बिहारी चिकन की बारें बात करें तो बस वह koglej identifies की यहीं है कि इसका फ्लेवर और टेस्ट एक दम से युनिक है डलता वही से सब मसाले डलते सम्पेफ़ें लेकिन इसका बनाने का तरीग है तो आज मैं बिहारी चिकन बनाने जा रहा हूं हम भी विलोम करते हैं यह चिकन बहुत इंबास्त है बिहार लोग को चट पटा और तीखा बहुत ज़्यादा पसंद होता है तो आप देखिए आज मैं बिहारी तरह के बिहारी स्टाइल से चिकन बनाता हूं हेलो दोस्तों है हूं दीपक और आप स चेटी चीकल लिया है अच्छे सबकर दिया और उसेकश्य चमंस कि लिए होग लिए ईसके 900 क लया है औरहले हमें —500 लसुन डाल हां इते हिं था एं और करेंगे और यह हहरी मिर्च अपने स्वादन तर देख लिए और हम यह आम पचीज ग्राम अधरक लिया है इस सब कामें फायन पेज्ट तयार कर लेते हैं यह देखिए हमारा मैं लाएफ एक llo करते हैं हम एक बॉल में इसे टांसफर कर लेते हैं फिर हम यह पर दो मीडियूम साइज का टमाटर लिया है इसे भी हम सेम करेंगे इसे भी हम एक पेस्ट तयार कर लेते हैं टमाटर का भी आप चाहिए इसका पेस्ट नहीं भी बना सकते हैं लेकिन पेस्ट बनाने से थोड़ा बेटर होगा यह देखे हमारा पेस्ट तयार हो चुका है टमाटर का प्याज कटा हुआ है हम यहाप लगवक 2 किजी चिकन है तो हमने यहापे 400 से 500 ग्राम के बीच में प्याज डाला है प्याज को हम इतना भूनेंगे ताकि उसका सारा पानी एब्जोर्ब हो जाए और थोरा गोल्डन ब्राउन हो जाए नहीं तो क्या होगा चिकन भी पानी छोड़ता है यह देखिए तो इसका पानी पहले हम सब एब्जोर्ब करवा देते हैं अब तब हम चिकन डाल रहे हैं इ इसे अच्छे से भूनेंगे और इसका सारा पानी जब तक खतम न हो जाए तब तक इसे भूनते रहना साथ में यह जो बचा हुआ लासुन था इसे हम ऐसे ही डाल देते हैं आप चाहे तो बीना छीले हुई डाल सकते हैं लेकिन छील के डालने सो अच्छा होगा खाने में स लेकिन वह ज्यादा भासेगा मुह में धाप में तो ऐसे ही आप डालिए और इसे अच्छे से भूनना है दोस्तों देखिए हमारा भूना चुका पानी सारा एब्जोर्ब हो चुका है अब हमने यह पर जो पेस्ट तयार किया था अधरक लसुना और हरी मिर्ज का वह पेस् दोस्तों इसको भूनाय करना विहारी चिकन बनाने के लिए आपको इसे अच्छे से भूनना बहुत जरूए कि हार में चट पटा जब तक नहीं होगा तो मजा नहीं और नमक डाल रहे हैं स्वाद नमक डाला है बाद में भी नमक डालेंगे तो ज्यादे नमक डाले से चिकन तूट जाएगा और धनिया का पत्ता डाल दिए है तो डा नीचे तो यह पर तेल बगे ज़्यादा नहीं डाला है ज्यादा डालने से तिल स्वास के लिए ठीक नहीं होता है यह देखिए हमारा बुना चुका चिकन अच्छे से और हम इसमें पानी डाल देते हैं आप चाहे तो गरम पानी का भी इस्तौमाल कर सकते हैं तो अच्छा सब्सक्राइब तो आपको बंद कर सकते हैं गयज को लेकिन थोरा ग्रेवी और गाढ़ा होने देते हैं तो दोस्तों कैसा लगा हमारा रेचीपी अगर जो हमारा रेचीपी आपको अच्छा लगए तो प्लीज जो लोग हमारे चैनल पर नए है प्लीज सस्क्राइब करना ना बूले जो चैन डेक्प दोस्तों को अब हम आपको शाबल के साथ रिखा देते हैं कि हमने चाबल बनाया था हम राइस के साथ ठ्लीन के ने रोटि देह दो सक्किरा डाल देते हैं दोस्तों तो दोस्तों ऐसा लगा रहा खीर